नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और मैं हूं आपके साथ सुभाष गौड़। आज हम बात करेंगे उत्तराखंड बीजेपी के उन उनतालीस प्रत्याशियों की जिनको भाजपा ने टिकट दिया और 2022 के विधानसभा के चुनाव के मैदानों में उतारा है। लेकिन इसमें सबसे खास बातचीत ये भी है कि लगभग 10 सीटिंग विधायकों के भी टिकट काटे गए हैं और ये कहा जा सकता है कि विधायकों की टिकट बीजेपी पहले से ही कह रही थी कि काटे जाएंगे, लेकिन वो 10 विधायक कौन-कौन है सबसे पहले आपको बता देते हैं। यमकेश्वर से रितु खंडूरी, एक महिला चेहरा जिसका टिकट इस बार भाजपा ने काट दिया है। थराली विधानसभा सीट से मुन्नी देवी शाह, एक महिला चेहरा जिनका टिकट भाजपा ने इस बार काट दिया है। कर्णप्रयाग से वरिष्ठ भाजपा नेता और विधायक सुरेंद्र सिंह नेगी, जिनका टिकट भाजपा ने काट दिया है। इसके साथ ही खानपुर से विधायक कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन, जिनका टिकट काट दिया गया है, लेकिन इनकी धर्मपत्नी को इस सीट से टिकट दिया गया है। ऐसे कई अन्य विधायक हैं जिनके टिकट काटे गए हैं और बड़ी चीज़ ये है कि अभी 11 विधायकों यानी कि 11 सीटों पर अभी भी मंथन जारी है कि आखिरकार उन 11 सीटों पर किसको टिकट दिया जाता है। लेकिन बड़ी चीज़ है उनमें से दो विधायक पहले ही मैदान छोड़ चुके हैं। जी हाँ, एक सरकार में रहे मंत्री हरक सिंह रावत, जिनको कोटद्वार से जो विधायक थे, जिनको सरकार यानी कि सरकार के कैबिनेट पद से भी हटाया गया और पार्टी ने अपनी पार्टी से भी उन्हें छह साल के लिए निष्कासित कर दिया। और दूसरा बड़ा चेहरा है पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत जी, जिन्होंने अपील की है, यानी कि उन्होंने पत्र लिखा है केंद्रीय नेतृत्व को कि वो इस बार डोईवाला विधानसभा सीट से चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं, यानी कि वो विधानसभा का ही चुनाव इस बार नहीं लड़ना चाहते हैं। तो दो विधायक और, यानी कि 10 और दो बारह, दो बारह विधायक वो जो इस बार चुनाव भाजपा से नहीं लड़ेंगे। और अभी इंतजार है कई और विधायकों के टिकट कटने का, क्योंकि उम्मीद ये लगाई जा रही है कि अभी भी कई अन्य सिटिंग विधायकों का टिकट काटा जा सकता है। और यही वजह है कि जो दूसरी लिस्ट है उसमें आज भी संशय बना हुआ है कि आखिरकार वो लिस्ट कब तक सबके सामने आएगी। लेकिन अगर बात करें टिकट कटने के साथ ही भाजपा में एक बार विरोध, यानी कि कहा जा सकता है पार्टी के खिलाफ ही विरोध बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। अगर बात की जाए कर्णप्रयाग विधानसभा सीट पर, तो उस सीट पर भी कहीं ना कहीं विरोधाभास जो कार्यकर्ता हैं वो सामने आने लगे हैं। उनका कहना है कि उनको टिकट नहीं दिया गया तो वो पार्टी छोड़ देंगे। पहले वो ऐसा कह रहे थे, लेकिन अब उनकी टिकट नहीं मिलने के चलते अब ये कहा जा सकता है वो पार्टी के खिलाफ चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं। इसके साथ ही धनोल्टी विधानसभा सीट, जहां से भाजपा ने टिकट दिया है प्रीतम सिंह पंवार को, जो पिछले ही दिनों भाजपा में शामिल हुए हैं, लेकिन इस सीट से कर रहे तैयारी, अगर बात की जाए सीट से कर रहे तैयारी, महावीर सिंह रांगड़ ने भी कहा है कि वो यदि चुनाव फिर लड़ेंगे पार्टी के खिलाफ तो पा, पार्टी इसके लिए भी तैयार रहे। यानी कि ये साफ है कि वो पार्टी के खिलाफ बगावत कर सकते हैं। बगावत सुर केवल इन दो सीटों पर ही नहीं है, बल्कि और कई सीटों पर भी बगावत के सुर खूब इन दिनों जोर शोर से नजर आ रहे हैं, क्योंकि भाजपा के लगभग उनतालीस टिकट फाइनल हो चुके हैं। अगर बात की जाए तो देवप्रयाग सीट से भी कहीं ना कहीं ये देखा जा रहा है, पूर्व प्रमुख जो है मगन सिंह बिष्ट वो भी विरोध कर रहे हैं। उनका भी कहना है कि वो पार्टी के खिलाफ जाकर विधानसभा चुनाव लड़ेंगे। इसके साथ ही यमुनोत्री विधानसभा सीट से भी जगवीर सिंह जी कह रहे हैं कि वो भी इस बार विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे। यानी कि जिसका डर था भाजपा को, जो भाजपा सोच रही थी कि इस बार बगावत के जो सुर हैं वो शायद कम होंगे विधायकों के टिकट के कटने के बाद, लेकिन वो सुर अभी भी वैसे ही बरकरार है। और बड़ी चीज़ ये है कि अभी भी वो ग्यारह महत्वपूर्ण सीटें जिस पर सभी की निगाहें हैं, उन सीटों पर किसको टिकट दिया जाता है या फिर किस पर भरोसा किया जाता है वो भी देखना ज़रूरी है। लेकिन उन टिकटों के जारी होने के बाद जो बड़े बगावती सुर भाजपा के अंदर देखेंगे वो भी समझना होगा। लेकिन सबसे पहले समझ लेते हैं जो महत्वपूर्ण सीटें अभी छूटी हैं। सबसे पहली सीट गढ़वाल मंडल की टिहरी की सीट, ये सीट पर विधायक हैं भाजपा के, वो हैं धन सिंह नेगी जी। अब ये सीट क्यों छोड़ी गई? क्या वो धन सिंह नेगी को इस बार चुनाव नहीं लड़ाना चाहते हैं या फिर इंतजार किया जा रहा है कांग्रेस के किशोर उपाध्याय का कि वो कब आते हैं और कब उनको टिकट दिया जाता है। इसके साथ ही एक सीट है कोटद्वार, जहां से विधायक थे हरक सिंह रावत। इस सीट का अभी आकलन करना मुश्किल है कि आखिरकार भाजपा इस सीट पर किसको चुनाव मैदान पर उतारती है, लेकिन ये साफ है कि यदि किसी बाहरी चेहरे को इस सीट पर उतारा गया तो जो स्थानीय नेता हैं, स्थानीय कार्यकर्ता हैं, उनकी नाराजगी बढ़ेगी और शायद ये सीट भी भाजपा को खतरे की सीट ना बन जाए। और सबसे महत्वपूर्ण सीट डोईवाला विधानसभा सीट, जहां से विधायक थे प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत, और जो चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं, तो बिल्कुल साफ है कि इस सीट पर चुनाव लड़ने के लिए कोई नया चेहरा भाजपा को ढूंढना होगा। अब वो चेहरा कौन होता है, क्या वो स्थानीय चेहरा होता है या फिर चेहरा कोई बड़ा लाया जाता है? लेकिन उस सीट पर भी कई दिक्कतें अब सामने आने लगी हैं। यदि क्षेत्रीय चेहरा नहीं हुआ तो शायद शायद फिर से बगावत के सुर भाजपा के डोईवाला सीट पर भी देखने को मिल सकते हैं। अब देखना होगा कि इन सभी के साथ ही, जी हाँ, सभी के साथ ही किस तरीके से समन्वय बनाने की कोशिश भाजपा संगठन करता है और जो ग्यारह टिकटों का इंतजार अभी किया जा रहा है उन टिकटों पर किसका नाम आता है ये भी देखना होगा। लेकिन कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि टिकटों के फाइनल होने के साथ ही बगावत की भी सुर बहुत तेजी से भाजपा के अंदर अब दिखने लगे हैं। अब दो हज़ार बाईस में इस बगावत के साथ किस तरीके से चुनाव मैदान में भाजपा उतरती है ये भी देखना होगा। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।